अस्सलाम वालेकुम, welcome to Q Tube. मैं अब्दुल कयूम और आज के इस लेसन के अंदर हम बात करने वाले हैं अपने नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल हमारे पास आता है rotate tool और उसके साथ reflect tool. तो ये दोनों टूल्स आज की इस वीडियो के अंदर, आज की इस क्लास के अंदर हम डिस्कस करेंगे। पिछली क्लास के अंदर हमने इरेजर टूल और उसके अलावा नाइफ एंड सीजर्स टूल पढ़ा था। अगर आपने ये क्लास अटेंड नहीं की तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, वहाँ जाकर वो क्लास अटेंड कर लें। चलते हैं अपने इस टूल की तरफ जो कि है rotate tool. Rotate tool ज़ाहिर है हमारे किसी शेप को rotate करने के लिए इस्तेमाल होता है। हमें एक शेप चाहिए होगी। शेप बनाने के लिए मैं यहाँ से सिंपल कोई रैंडम सी शेप ड्रा कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर ड्रा कर लिया है एक कस्टम रेक्टेंगल। रेक्टेंगल के फिल कलर को हम यहाँ से कुछ भी स्वैप कर देंगे। मैं यहाँ से स्वैचेस के अंदर से इसके कलर को चेंज कर देता हूँ। एंड यहाँ पर मैंने एक सिंपल रेक्टेंगल ले लिया अपने आर्टबोर्ड के ऊपर। अब हमने क्या करना है, rotate tool लेना है और उसके बाद अगर इस पॉइंट से लेकर हम इसको ड्रैग करते हैं तो देखें क्या हो रहा है कि जो रेक्टेंगल है ये यहाँ से इस तरीके से rotate हो रहा है। अगर हम यहाँ पर गौर करें तो यहाँ पर मैं इसके कलर को अगर चेंज कर दूँ, थोड़ा डार्क कर लेते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास एक पॉइंट सा, एक सियान कलर के अंदर एक पॉइंट मिल रहा है, राइट। यहाँ पर सेंटर के अंदर एक पॉइंट मिल रहा है। तो जब हम rotate करें तो देखें कि हमारा सेंटर पॉइंट इसके अराउंड rotate हो रहा है। Rotate tool लेकर मैं इस पॉइंट को अगर किसी और पॉइंट पर ड्रैग करके रख देता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से सेंटर में था, मैं यहाँ से इस पॉइंट पर रख लेता हूँ और उसके बाद जब इसको rotate करते हैं तो देखें क्या हो रहा है कि हमारा ये रेक्टेंगल जो था ये इस पॉइंट के अराउंड rotate हो रहा है। सिंपल इसी पॉइंट के अराउंड यहाँ पर ये हमारा रेक्टेंगल इस तरह से rotate हो रहा है। तो ये टूल हमारे इस पॉइंट को ड्रैग करके किसी भी पॉइंट पर रखने के बाद उसको उसी पॉइंट के अराउंड rotate करने के लिए इस्तेमाल होता है। अपने आर्टबोर्ड के ऊपर मैंने यहाँ पर इसकी पोजीशन सेट की, उसके बाद मैं आल्ट की प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर क्या होता है कि जो हम आ, अपनी शेप को कॉपी करने के लिए इस्तेमाल करते हैं आल्ट की का, उस तरह से हमारे पास यहाँ पर आइकन आ रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, इस शेप को ड्रैग करके यहाँ पर एक कॉपी ले लेता हूँ। मैंने यहाँ पर कॉपी ले ली। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, इसी स्टेप को रिपीट कर देते हैं। तो देखें किस तरह से इस टूल की मदद से हमने एक रोटेशन के अंदर एक सिंपल सा आ, सिंपल सा स्टेप करते हुए इस तरह से हमने एक डिफरेंट कोई चीज़ बना ली। Let's try something else. हम इसी का इस्तेमाल एक डिफरेंट शेप के ऊपर करते हैं। मैंने यहाँ से एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया और उसका मैं पॉइंट्स को, इन दोनों पॉइंट्स को ड्रैग करके इसके मिड में सेंटर में रख देता हूँ एंड इसको हम कर देंगे यहाँ से rotate करके। सिंपल ड्रैग करके मैंने यहाँ पर इसका ये डायरेक्शन सेट कर ली है। यहाँ से इसको अलाइन कर देते हैं थोड़ा सा बिल्कुल सेंटर में और थोड़ा सा इसको बढ़ा देते हैं। सो यहाँ पर मेरे पास ये एक शेप मैंने ड्रॉ की अपने आर्टबोर्ड के ऊपर। अब rotate tool लेकर इस पॉइंट पर आकर, क्योंकि मैंने अब जो वर्किंग करनी है वो इस पॉइंट के अराउंड करनी है, तो आल्ट की प्रेस करके जब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखें कि मेरे पास एक rotate tool का मेन्यू भी ओपन हो गया और साथ ही साथ यहाँ पर जो एक रोटेशनल पॉइंट था, मेरा ऑर्बिटल पॉइंट था, वो यहाँ पर इस पॉइंट पर आ चुका है। अब यहाँ पर हमारे पास आता है एंगल। एंगल यहाँ से हम कोई भी सेट कर सकते हैं। उसके अलावा प्रीव्यू में हमारे पास यहाँ पर प्रीव्यू ऑप्शन आता है कि हम प्रीव्यू देखना चाह रहे हैं या नहीं। अगर हम यहाँ से ओके पर क्लिक कर देंगे तो यही रोटेशन इसके ऊपर अप्लाई हो जाएगी, बट अगर हम कॉपी पर क्लिक करते हैं तो क्या होता है कि ये हमारी ये शेप कॉपी हो जाएगी। तो अगर मैं यहाँ से इसके एंगल को कर दूँ 35 डिग्रीज एंड यहाँ से एक ले लेता हूँ कॉपी, तो इस शेप की यहाँ पर एक कॉपी जनरेट हो गई। इसी स्टेप को हम रिपीट कर लेंगे कंट्रोल डी प्रेस करके। कंट्रोल डी प्रेस करते करते यहाँ पर हमारे पास ये देखें कि किस तरह से इस एक शेप से हमने इस rotate tool का इस्तेमाल करते हुए इस तरह का कुछ पैटर्न बना लिया। अगर हम इसके अंदर कुछ कलर्स ऐड कर दें, यानी यहाँ पर इस तरह से कुछ ग्रेडियंट अप्लाई कर देते हैं इसके ऊपर, तो यहाँ पर देखें किस तरह से हमें एक डिफरेंट सा लुक इसका मिल जाएगा। मैं इसके कलर को थोड़ा सा यहाँ से डार्क कर देंगे, ओपेसिटी कर देंगे हंड्रेड परसेंट। सो ये थोड़ा सा ग्रेडियंट को एडजस्ट करके उसके बाद इस पॉइंट से मैं ड्रैग कर लेता हूँ अपने इस कलर को। तो देखें किस तरह से हमने एक सिंपल सी एक ट्रिक इस्तेमाल करके इसका rotate tool की मदद से ये शेप ड्रॉ कर ली। जल्दी से हम नेक्स्ट टूल को डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद कुछ इलस्ट्रेशन ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास है reflect tool. Reflect tool क्या है कि हमारे आ, किसी चीज़ को रिफ्लेक्ट, किसी शेप को रिफ्लेक्ट करने के लिए इस्तेमाल होता है। सो इसको इजीली अंडरस्टैंड करने के लिए सबसे पहले हम अपने आर्टबोर्ड के ऊपर एक रैंडम शेप ले लेते हैं जिसको हम डिफ्रेंशिएट कर सकें। मैंने यहाँ पर एक ट्रायंगल ले लिया अपने आर्टबोर्ड के ऊपर। अब यहाँ पर Reflect Tool पर डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक रिफ्लेक्ट का मेन्यू ओपन होता है। इसके अंदर सबसे पहले हमारे पास एक्सिस आते हैं कि हम हॉरिजॉन्टल के अंदर या वर्टिकल एक्सिस के अंदर किस आ, किस तरफ हम इसको रिफ्लेक्ट करना चाह रहे हैं। रिफ्लेक्ट मतलब अगर आप इस आइकन को देखें कि यहाँ पर एक ट्रायंगल बना हुआ है, तो रिफ्लेक्ट करने से अगर हम इसको वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली रिफ्लेक्ट करते हैं तो ये क्या होता है कि इस तरफ आ जाता है। इस तरह से यहाँ पर इनके आइकन से भी हमें ये चीज़ मालूम हो रही है। तो रिफ्लेक्ट मेन्यू के अंदर दो चीज़ें आती हैं, एक वर्टिकली कि अगर आपकी एक चीज़ ऊपर है तो उसको आप नीचे की तरफ रिफ्लेक्ट करना चाह रहे हो हॉरिजॉन्टली, या फिर आप वर्टिकल रिफ्लेक्शन चाह रहे हैं, यानी कि एक तरफ अगर एक चीज़ है इस तरह से एक रेक्टेंगल है तो उसको दूसरी तरफ करना चाह रहे हैं। उसके बाद हमारे पास एंगल आता है एंड प्रीव्यू। प्रीव्यू के बाद यहाँ पर सेम चीज़ की अगर आप कॉपी करते हैं तो इसी शेप की कॉपी हो जाएगी रिफ्लेक्ट होकर, एंड अगर आप ओके पर क्लिक करते हैं तो यही शेप रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो मैं यहाँ से सिर्फ वर्टिकल पर क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ से ओके पर क्लिक करते हैं तो यहाँ देखें कि हमारा वो शेप जो हमारा एक ट्रायंगुलर शेप था वो इस तरफ वर्टिकली रिफ्लेक्ट हो चुका है। क्लियर? यहाँ पर देखें किस तरह से हमारा ये शेप रिफ्लेक्ट होकर हमें इस तरह से मिल गया। इसको डिलीट कर देता हूँ। एंड दूसरा तरीका ये है कि हम इसको इस शेप को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पर नीचे हमारे पास कुछ ऑप्शंस आ जाते हैं। इसके अंदर ट्रांसफॉर्म है, अरेंज, सिलेक्ट। इसके अंदर ट्रांसफॉर्म मेन्यू के अंदर हमारे पास आते हैं कुछ टूल, जिसके अंदर rotate tool भी आ जाता है रिफ्लेक्ट भी आ जाता है। rotate एंड रिफ्लेक्ट हम दोनों मेन्यू यहाँ से ओपन कर सकते हैं अपनी शेप को सिलेक्ट करने के बाद। तो यहाँ से अगर मैं rotate को ओपन करता हूँ तो मेरे पास वही सेम rotate टूल का ऑप्शन आया है, जिसके अंदर हमारे पास एंगल सेट करके हम उसको कॉपी कर सकते हैं या फिर उसी को rotate कर सकते हैं। एंड देन नेक्स्ट जो है हमारे पास रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्ट का रिफ्लेक्ट का मेन्यू भी यहाँ पर हमारे पास ट्रांसफॉर्म के अंदर आता है। तो जैसे ही मैं रिफ्लेक्ट मेन्यू पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास रिफ्लेक्ट का मेन्यू ओपन होता है और उसके बाद यहाँ पर सेम ऑप्शंस हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। तो देखें कि हमारे पास क्या हुआ कि वर्टिकली हमने 90 डिग्री सेट किया हुआ है तो एंगल उसी सूरत में आया। अगर हम सिर्फ एंगल पर क्लिक करें तो यहाँ पर जो भी एंगल हम सेट करेंगे उसी एंगल पर शेप हमारी रिफ्लेक्ट हो जाएगी। या फिर अगर आप वर्टिकली करना चाह रहे हैं तो सेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली 90 डिग्री पर और हॉरिजॉन्टली भी 90 डिग्री पर सेट होकर ये ऑटोमेटिकली आपको एक डिफरेंट रिफ्लेक्शन देगा। तो आई होप आपको ये दोनों टूल समझ में आए होंगे। अब rotate टूल का इस्तेमाल करके एक थोड़ी सी बेसिक सी इलस्ट्रेशन ड्रॉ करते हैं। आइए सबसे पहले अपने आर्ट बोर्ड के ऊपर लेंगे एक सर्कल। मैंने यहाँ पर एक सिंपल सर्कल ड्रॉ कर लिया है। सर्कल लेने के बाद हमने रेक्टेंगल टूल लेना है और रेक्टेंगल टूल की मदद से अपने एक आर्ट बोर्ड के ऊपर इस तरह से ब्लैक कलर का रेक्टेंगल ले लेंगे। इस रेक्टेंगल को हम अलाइन कर देते हैं। यहाँ से स्ट्रोक को मैंने ख़त्म कर दिया और इस रेक्टेंगल को अलाइन कर देंगे हमारे सेंटर में। सो, सेंटर में अलाइन करने के बाद यहाँ से करते हैं इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाएंगे और जो नीचे का पोर्शन है वो हम बिल्कुल इस सर्कल के बिल्कुल सेंटर में रख लेंगे। सेंटर में करने के बाद हम इन दोनों पॉइंट्स को भी इस तरह से ड्रैग करके सिंपल क्लिक करके ड्रैग करेंगे और इन दोनों को इस तरह से सेंटर में लाएंगे। तो यहाँ पर मेरे पास ये एक पोर्शन आ चुका है। थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं और अब नेक्स्ट हमने क्या करना है, इसी ब्लैक पोर्शन को, इसी ब्लैक सेक्शन को हमने इस बॉक्स के अराउंड, इस सर्कल के अराउंड rotate करना है। ये रोटेशन करने से पहले हम अपने कैलकुलेटर को ओपन कर लेते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर और थोड़ा सा मैथ का इस्तेमाल करेंगे। घबराना नहीं है, कोई ज़्यादा मैथ का इस्तेमाल नहीं होगा, सिर्फ सिंपली हमारे इस कंप्लीट सर्कल के एंगल्स होते हैं 360 और अगर हम यहाँ पर इस 360 के एंगल के अंदर यानी इस 360 डिग्रीज़ के सर्कल में इस पार्ट को कॉपी करना चाह रहे हैं 10 टाइम्स, तो हमारे पास कितनी रोटेशंस हमने या कितना एंगल रखना है उसके लिए, वो चीज़ हम यहाँ से कैलकुलेट करेंगे। तो उसके लिए देखें क्या होता है कि हम 360 डिवाइडेड बाय यहाँ से अगर मैं 10 कर देता हूँ एंड इक्वल पर क्लिक करेंगे तो 36 डिग्रीज, यानी अगर हम इस सेक्शन की 10 कॉपीज़ लें, यानी 10 कॉपीज़ लेना चाह रहे हैं तो हमें एंगल कितना रखना होगा। एक सेकंड के लिए इसको साइड पे कर देते हैं। rotate टूल लेकर मैं अगर इस पॉइंट पर क्लिक करके रैंडमली कोई एंगल सेट कर लेता हूँ, मुझे नहीं पता मुझे एंगल कितना चाहिए या कितना रखना चाहिए मुझे, मैं यहाँ से फॉर एग्जांपल आ, मैं यहाँ से अगर इसका एंगल कर लेता हूँ 25 डिग्रीज, ओके, तो यहाँ से एंगल 25 डिग्री करने के बाद मैं इसकी एक कॉपी ले लेता हूँ एंड इसको हम रिपीट करते हैं कंट्रोल डी प्रेस करके। कंट्रोल डी प्रेस करके रिपीट करते करते यहाँ से यहाँ से देखें क्या हो रहा है कि तमाम इन शेप्स का जो डिस्टेंस है वो दोनों सबका बराबर है, बट एंड पर आकर क्या हो रहा है कि हमारे पास ये डिस्टर्बेंस आ रही है, थोड़ी सी कैलकुलेशन के अंदर ख़राबी आ रही है कि ये हमारे पास परफेक्टली तमाम तमाम शेप्स कॉपी नहीं हो रही। देखिए किस तरीके से परफेक्शन नहीं आ रही इस जगह पर, यहाँ पर लास्ट के अंदर हमारे पास ये स्पेस ज़्यादा बच रहा है। तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए हमारी थोड़ी सी कैलकुलेशंस करनी पड़ेंगी हमें, जिससे क्या होगा कि हमारा ये कंप्लीट सेक्शन जो है ये कंप्लीट इक्वली फिल हो जाएगा। तो इसके लिए कैलकुलेटर के अंदर हमने जिस तरीके से किया कि हमारे टोटल सर्कुलर शेप के अंदर होते हैं 360 डिग्रीज एंगल, और इसके अंदर हम लेना चाह रहे हैं फॉर एग्जांपल 12 रोटेशंस, यानी कि हम 12 पार्ट्स इसके कॉपी करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने ये चीज़ कर ली, थ्री सिक्सटी को डिवाइड करेंगे 12 से एंड इक्वल पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास ये एंगल हमें मिल रहा है कि अगर हम अपने इस रोटेशन के अंदर 30 डिग्रीज एंगल रखेंगे तो हमारे पास इस सर्कल के अंदर 12 शेप्स यानी 12 शेप्स यहाँ पर परफेक्टली कॉपी हो जाएंगी। तो इसके तो 30 डिग्री एंगल रख के अब दोबारा ट्राई करते हैं। यहाँ पर मैंने rotate tool लेकर इस पॉइंट पर अल्ट की प्रेस करके क्लिक करेंगे तो यहाँ से rotate tool का मेन्यू ओपन होता है। इसके ऊपर हमने एंगल रखना है फॉर एग्जांपल 30, जो हमने अभी अभी कैलकुलेट किया है, और कैलकुलेशन के बाद 30 डिग्री एंगल रखने के बाद यहाँ पर कॉपी पर क्लिक करते हैं तो हमारे पास एक कॉपी जनरेट हो चुकी है। तो यहाँ पर मेरे पास एक कॉपी आ चुकी है एक। अब हमने कितनी कॉपीज़ लेनी थी, 12। तो हमें क्या करना होगा, इसी स्टेप को रिपीट करना होगा। तो इसके लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करते जाएंगे। तो यहाँ पर देखें एक कॉपी हो चुकी है हमारी, नेक्स्ट दो, फिर दोबारा कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, और ये हमारे पास लास्ट जो कॉपी है ये हो गई ट्वेल्व कॉपी। तो इस तरह से हमें कैलकुलेशन के बाद यहाँ पर ये जो कॉपीज़ मिली हैं ये बिल्कुल परफेक्टली अलाइन मिली हैं अपने इस सर्कुलर शेप के अंदर। तो बहुत ही ईजीली हमने ये चीज़ कर ली। तो ये थोड़ी सी कैलकुलेशंस हमारी परफेक्शन के लिए काफ़ी हेल्पफुल रही हैं। अगर हम यही चीज़ दोबारा रिपीट करें तो मैं यहाँ से इसको कंट्रोल सी प्रेस करके कंट्रोल एफ प्रेस करता हूँ तो इसी के ऊपर एक हमारी एक कॉपी आ जाएगी और इसको थोड़ा सा साइज़ में कम कर देंगे इस तरीके से, इसके कलर को थोड़ा सा लाइट कर देंगे यहाँ पर। ये चीज़ दोबारा rotate tool लेकर उसी तरह से हम इसके इस एंकर पॉइंट पर क्लिक करेंगे, अल्ट की प्रेस करके एंगल वही रखेंगे 30 डिग्रीज एंड इसकी कॉपी ले लेंगे। ये हमें ऊपर चाहिए टॉप पर, तो इस तरह से हम इसको अलाइन करने के बाद इस तरह से इसकी रैंडम से दोबारा कॉपीज़ ले लेते हैं। नेक्स्ट जो हमारा ये पोर्शन है, ये जो सर्कल है बैकग्राउंड पर, इसके कलर को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। यहाँ से लाइट से कलर्स में जाएंगे यहाँ पर, मैं फॉर एग्जांपल यहाँ से स्वैचेस के अंदर आकर एक पॉइंट पर वाइट कर देते हैं एंड दूसरे पॉइंट पर थोड़ा सा इसको ग्रे कर देते हैं एंड इसको स्वैप कर देते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर ये थोड़ा सा इसको और वाइट करेंगे, डन। तो यहाँ तक होने के बाद ये पोर्शन हमारे पास कंप्लीट हो चुका है। अब इसको तमाम शेप्स को सिलेक्ट करके जो आ, हमारा Shape Builder Tool है, Shape Builder Tool की मदद से एक्स्ट्रा शेप्स को हम यहाँ से इस तरीके से डिलीट कर देंगे। Shape Builder Tool की क्लास अगर आपने अटेंड नहीं की तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टूल है। वीडियो आपको इसका लेक्चर, इसकी कंप्लीट इंस्ट्रक्शंस आपको चैनल के अंदर मिल जाएंगी और लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। आई रिकमेंड कि ये Shape Builder Tool की क्लास आप लाजमी अटेंड करें क्योंकि डिज़ाइनिंग के लिए, डिज़ाइनर्स के लिए ये टूल बहुत ही हेल्पफुल रहता है। तो ये शेप हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से ड्रॉ हो चुकी है। जो हमारे पास बैकग्राउंड में सर्कल है इसके स्ट्रोक को इस तरीके से बढ़ा देंगे। कलर हम रखेंगे इसका ब्लैक एंड इसके स्ट्रोक की जो अलाइनमेंट है वो यहाँ से इस पॉइंट पर अलाइन स्ट्रोक के अंदर आकर हम इसको आउटसाइड पर क्लिक कर देंगे तो ये इस तरीके से बाहर की तरफ अलाइन हो जाएगा। दोबारा हम एक और सर्कल लेंगे, कुल एक परफेक्टली सर्कल ड्रॉ करके इसके स्ट्रोक को ख़त्म कर देंगे एंड ये रखेंगे हम ब्लैक कलर के अंदर एंड इसको भी हम अपने आर्ट बोर्ड के ऊपर इस तरीके से अलाइन कर देंगे। तो अब एक और सर्कल ड्रॉ करना है जिसका कलर हम वाइट रखेंगे, इसको हम इसी तरीके से दोबारा से अलाइन कर देते हैं। इसकी कॉपी लेकर दोबारा से इसके कलर को ब्लैक करके एंड अगेन अलाइन कर देते हैं अपने इस सर्कल के सेंटर में और इसके साइज़ को थोड़ा सा कम कर देंगे। सो, यहाँ पर ये चीज़ हमारे पास एक रेडी हो चुकी है। यहाँ पर इन तमाम शेप्स को सिलेक्ट करके मैंने कंट्रोल जी प्रेस करके ग्रुप कर दिया है। तो ये शेप हमारे पास इस तरह से कुछ परफेक्ट कैलकुलेशंस के साथ, परफेक्ट अलाइनमेंट्स के साथ ये चीज़ हमारे पास रेडी हो चुकी है। आई होप आपको rotate tool का और reflect tool का इस्तेमाल कम्प्लीटली आसानी से समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को Subscribe कर दें ताकि अपकमिंग लेसन्स आप तक सबसे पहले पहुँचें। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर एक न्यू लेसन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।